Hello everyone, आज मैं आपको बताऊंगी PC5 की त्यारी कैसे करनी है PC5 पेपर जो है, ये Constitution of India, Statutes and Service Regulations से रिलेटिड है ये पेपर common रहता है, Civil Account, Civil Audit, Local Audit, P&T Audit और Commercial Audit सब में ये पुछा जाता है और इसकी duration 2 hours की होती है और 100 mark सा ये पेपर रहता है objective type questions पुछे जाते हैं इसमें अब हम देखते हैं कैसे आपको इसकी त्यारी करनी है कौन से topics जादा important है इन topics को कैसे cover करना है तो सबसे पहले आपको service regulations की rules करने है जो अभी से लेबस में mentioned है उनके provisions आपको अच्छे से करने है जैसे central civil services joining time rules यह आपको अच्छे से करने है छोटा topic है लेकिन important है इससे questions पुछे चाते हैं इस बार भी questions आएवे थे joining time rules के और बहुत easy topic है आपका easily cover हो जाएगा आप यह topic भारी की book से cover कर सकते हो next is central civil services pension rules very very important pension rules तो important topic है तो यह तो आपको करना ही करना है बहुत important है यह अच्छे से आपको करना है यह भी आप भारी की book से cover कर सकते हो next is new pension scheme most important topic यह आपको अच्छे से करना ही करना है इस बार भी इससे questions पुछे गए थे तो यह topic आपको बिलकुल भी छोड़ना नहीं है छोटा topic है और easy भी है तो यह आपका easily cover भी हो जाएगा तो इसे आप अच्छे से कर लेना next is central civil services leave rules यह भी important है आपको सभी leave rules अच्छे से याद रखने है कितने time period के लिए कोई leave मिलती है वो सब कुछ आपको याद होना चाहिए सभी leave rules आपको अच्छे से याद करने हैं इससे related numericals भी पूछे जाते हैं आपको वो भी try करने हैं और rules भी आपको अच्छे से याद होने चाहिए कितना time period होता है हर leave का वो आपको पता होना चाहिए next topic is central civil services classification control and appeal rules यह वाले rules आप सबसे last में कर सकते हो इन्हें starting में मत करना time waste हो जाएगा जादा questions नहीं पूछे जाते हैं इसमें suspension वाला part important है जो suspension से related rules हैं वो आपको करने हैं वो important हैं उससे question पूछा जाता है बागी का आप portion छोड़ सकते हो लेकिन जो suspension से related rules हैं वो आपको cover करने हैं next topic is central civil services conduct rules यह topic भी जादा important नहीं है तो इसे आप last में कर सकते हो लेकिन skip मत करना क्योंकि छोटा topic है हो जाएगा आपका जल्दी से cover तो इसे कर लेना और इसमें rule numbers भी आपको याद रखने हैं rule के साथ आपको rule number भी पता होना चाहिए conduct rules का जैसे बागी rules हैं उनमें आपको rule number याद करने की जरुषद नहीं है बिल्कुल भी आपको rule numbers याद नहीं करने हैं सिर्फ आपको rule पता होना चाहिए rule क्या कहते है rule number आपको याद करने की जरुषद नहीं है लेकिन conduct rules के आपको rule number भी याद होने चाहिए next is fundamental rules यह भी important topic है क्योंकि जो terms हैं जैसे average emoluments emoluments यह terms आपको पता होनी चाहिए बहुत important terms है तो fundamental rules आपको cover करने है चाहिए भारी की book से आप cover कर सकते हो अगर आपके पास ज़्यादा time नहीं है तो मैं आपको यही suggest करूँगी भारी की book से आप पढ़ोगे तो अभी आपका से रहे बस पूरा cover हो जाएगा जो important part है वो सारा उसमें cover हो जाएगा अगर आपने भारी की book से अच्छे से त्यारी की है बहुत अच्छे से तो आपका paper easily clear हो जाएगा next topic is traveling announces rules जो TA rules हैं वो बहुत important topic है यह आपको अच्छे से करना है इस से related इस बार बहुत सारे questions पुछे वे थे practical questions भी बहुत पुछे गए थे तो यह topic आपको अच्छे से practice करना है next is general provident fund यहनि कि GPF rules very important यह आपको करना ही करना है GPF rules से बहुत questions पुछे जाते हैं topic easy है आप इसे easily cover कर सकते हो तो इसे skip मत करना यह बहुत जरूरी है तो इसे जरूर कर लेना next topic is central civil services medical attendance rules यह topic important नहीं है इसे आप skip कर सकते हो education पुछा जाता है इसका लेकिन उसके लिए पूरा topic cover करना time waste कर देता है क्योंकि cramming part बहुत जादा है इस में तो इसे आप छोड़ सकते हो अगर आपके पास last में बहुत जादा extra time बशता है पुरा आपका से लेबस cover हो जाता है उसके बाद भी आपके पास extra time है तब आप इस topic को cover कर सकते हो वरना आप इसे छोड़ के जा सकते हो next topic is central civil services LTC rules यह topic बहुत important है इसको आपको अच्छे से करने है इसके practical questions भी पुछे जाते है सभी conditions आपको अच्छे से पता होनी चाहिए तो यह rules आपको अच्छे से cover करने है LTC rules अभी मैं आपको बता चूँ क्यों rules के आपको rule numbers याद नहीं करने है सिर्फ जो conduct rules है उनके rule numbers आपको याद रखने है लेकिन सभी rules की date of implementation पता होनी चाहिए यह ज़रूर cram कर लेना कौन से rules की state से implement हुए थे तो यह आपको पता होनी चाहिए Next topic is Constitution of India and Acts Constitution of India के कुछ parts ही syllabus में mention है जिनसे related articles आपको याद करने है जो important articles है वही आपको याद करने है और part किसे related है वो भी आपको पता होना चाहिए schedules जो है Constitution के 12 schedules वो आप अच्छे से याद करने है और यह से बस में note दिया हुए कि जैसे ऐसे questions President का election कैसे होता है क्या qualification होती है क्या eligibility criteria होता है इस type के questions बिल्कुल भी नहीं पूछे जाते है यानि कि Constitution को आपको डिटेल में नहीं पढ़ना है सिर्फ जो important articles है वो आपको पता होने चाहिए part किसे related है वो भी पता होना चाहिए schedules आपको याद करने है इस पार सिर्फ एक ही question पुछा हुआ था कि पंचायद से related कौन सा part है तो आपको यही चीज़े याद रखनी है CHE से related जो भी articles है 148 तो 158 151 आपको सारे याद होने चाहिए emergency से related कौन सा part है emergency के जो articles है वो आपको पता होने चाहिए ऐसे questions ही Constitution से पुछे जाएंगे जो कि आप Lucent से cover कर सकते हो उससे जादा आपको details में Constitution को नहीं पढ़ना है इसको जादा time मत देना next is CACS DPC Act important topic very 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 important topic इससे related मैं वीडियो भी बना चुकी हूँ तो आप मेरी वीडियो से भी इस topic को cover कर सकते हो इसके MCQs भी available है राहिसर के वो आप try कर सकते हो तो यह topic तो must है आपको सारे के सारे sections याद होने चाहिए section number के साथ उन sections में क्या का गया है सब आपको याद होना चाहिए DPC Act बहुत important है यह करना ज़रूरी है next is regulations on audit and accounts 2007 यह आप skip कर सकते हो क्योंकि बहुत बड़ा topic है और question इसे एक या दो ही पुछा जाता है इसे करना time waste करना मैं मानूंगी तो इसलिए इसे मत करना इसे आप skip कर सकते हो लेकिन DPC Act को आपको बहुत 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 अच्छे से करना है जो regulations on audit and accounts है वो DPC Act से related ही है अगर आप इसको पढ़ोगे इसमें इसकी detail में दिया होगे कैसे किया जाता है implement तो इसे आपको करने की जुरुत नहीं है regulations on audit and accounts इससे जादा questions नहीं बनते तो इसे आप skip कर सकते हो वो तो मैं कहूंगी कहूंगी कि अगर आपके पास time बचता है तो आप इसे कर सकते हो लेकिन end में लेकिन starting में इस पे time waste मत करना प्लीज नहीं तो कुछ फाइदा नहीं होगा इसे cover करने का अब आपको मैं दो books refer कर देती हूँ कि यह वाली books आप कर सकते हो मैं भारी इसकी book वो रही थी भारी इसमें दिखनी रहा बारी के नाम से यह book है बहुत अच्छी book है बहुत जादा अच्छी book है इसमें MC की उस भी दिये हुए है और topics को भी बहुत brief में दिया हुआ है लेकिन अच्छे से आपको समझ आ जाएंगे आपका syllabus अच्छे से cover हो सकता है बारी की book से यह भी book है मुथु स्वामी की Master Guide to FRSR यह भी बहुत अच्छी book है इसको भी आप ले सकते हो इससे आप cover कर सकते हो अपना PC5 मुथु स्वामी की हर rule की एक अलग-अलग book भी available है market में तो आप अगर detail में पढ़ना चाहते हो अच्छे से समझ के करना चाहते हो आपके पास बहुत टाइम है तो आप individual book भी ले सकते हो तो आप उससे भी cover कर सकते हो जैसे आपको अच्छा लगे लेकिन बहारी की book में बहुत short notes की तरह दिया हो है तो आप इसे भी refer कर सकते हो तो आच्छे से इसकी तियारी करना All the very best Thank you